Dhyeya TV पर आप सुन रहे हैं न्यूज़ दिस आवर. भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा लगातार निर्देश देने के बावजूद कई राज्यों में लोकायुक्त के पद का सृजन नहीं किया गया है या वहां पर पद रिक्त हैं। और ऐसे में झारखंड में भी यह स्थिति है कि वहां पर लोकायुक्त का पद रिक्त है और ऐसे में मांग की जा रही है कि वहां पर लोकायुक्त की नियुक्ति की जाए। दरअसल झारखंड में लोकायुक्त का कार्यालय 4 दिसंबर 2004 से काम कर रहा है और यहाँ लोकायुक्त की नियुक्ति पाँच साल के लिए की जाती है। हाई कोर्ट के सेवानिवृत्त जस्टिस लक्ष्मण उरांव वहाँ के पहले लोकायुक्त बनाए गए थे और उसके बाद अमरेश्वर सहाय दूसरे लोकायुक्त बने थे और फिर जस्टिस डीएन उपाध्याय को तीसरा लोकायुक्त नियुक्त किया गया था। लेकिन कोरोना की वजह से उनका निधन 29 जून को हो गया था और इसके बाद से वहां पर लोकायुक्त का पद खाली है। लोकायुक्त किसी राज्य में भ्रष्टाचार से निपटने का एक प्रभावी पद है, बशर्ते वह कुशलता से इससे निपटने को प्रतिबद्ध हो। लोकायुक्त संस्था का सृजन जनसाधारण को स्वच्छ प्रशासन प्रदान करने के उद्देश्य से लोक सेवकों के विरुद्ध भ्रष्टाचार और पद के दुरुपयोग संबंधी शिकायतों पर स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से जांच और अन्वेषण करने हेतु किया जाता है। अगर हम इतिहास की बात करें तो मोरारजी देसाई की अध्यक्षता वाले प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग यानी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन जो 1966 में गठित हुआ था, उसने केंद्र के स्तर पर लोकपाल और राज्यों के स्तर पर लोकायुक्त के गठन की सिफारिश की थी। और उसके बाद महाराष्ट्र पहला राज्य था जिसने लोकायुक्त के पद का सृजन किया था। लोकायुक्त आमतौर पर उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या सर्वोच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश होता है। आमतौर पर इसका कार्यकाल निर्धारित होता है, फिक्स होता है, लेकिन अलग-अलग राज्यों में यह अलग-अलग भी है। उदाहरण के तौर पर उत्तर प्रदेश में इसे छः वर्ष से बढ़ाकर आठ वर्ष किया गया था और राजस्थान में इसे आठ वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष किया गया। तमिलनाडु, उड़ीसा, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और पश्चिम बंगाल सहित 12 राज्यों में लोकायुक्त का पद न होने के चलते 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने 12 राज्यों के मुख्य सचिवों से पूछा था कि उनके राज्यों में लोकायुक्त का पद क्यों नहीं है। तो अब बात करते हैं इस पर आधारित एक सवाल की। निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले लोकायुक्त पद का सृजन किया था? ऑप्शंस हैं A Maharashtra, B Rajasthan, C Gujarat या फिर डी उड़ीसा। आप अपने उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही हमें ये भी बताएं कि महाराष्ट्र में किस वर्ष इसका सृजन किया गया था।